हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों, आज हम बताएँगे आपको झारखंड के मलूटी गांव के बारे में, जहां का इतिहास बेहद दिलचस्प है। मित्रों, भारत एक ऐसा देश है जहां विभिन्न धर्म, संस्कृति और परंपराओं के बीच अनूठा संगम देखने को मिलता है। विविधता में एकता की मिसाल पेश करने वाले इस देश में एक बहुत छोटा सा गांव है जो मंदिरों से घिरा हुआ है। झारखंड के दुमका जिले में स्थित इस गांव में आप जहां अपनी नजरों को दौड़ाएंगे आपको प्राचीन मंदिर ही नजर आएंगे। यहाँ अधिक संख्या में मंदिरों की होने की वजह से इस गांव को गुप्त काशी और मंदिरों का गांव भी कहा जाता है। अब आपके मन में एक सवाल उठ रहा होगा कि आखिर इस गांव में इतने सारे मंदिर किसने बनवाए होंगे और इस गांव का क्या इतिहास रहा है। तो चलिए हम आपको मलूटी गांव से जुड़े उस इतिहास को बताते हैं जो बेहद दिलचस्प है। मलूटी गांव में अगर आज भी इतने सारे मंदिर मौजूद हैं तो उससे एक दिलचस्प कहानी भी जुड़ी हुई है। मलूटी गांव के राजा यहां आलीशान महल बनाने के बजाय मंदिर बनाना पसंद करते थे और यहाँ के राजाओं में अच्छे से अच्छा मंदिर बनाने की होड़ मच गई थी। इसका नतीजा यह हुआ कि यहाँ हर जगह पर खूबसूरत मंदिर ही मंदिर बन गए और तब से यह गांव मंदिरों के गांव के रूप में प्रसिद्ध हो गया। दोस्तों, मलूटी गांव में स्थित मंदिरों को अलग-अलग समूहों में निर्मित किया गया है। यहाँ भगवान शिव के मंदिरों के अलावा दुर्गा, काली, धर्मराज, मनसा, विष्णु जैसे कई देवी देवताओं के मंदिर भी स्थित है। इतना ही नहीं, यहाँ मौलिक्षा माता का एक जागृत और भव्य मंदिर भी है। दोस्तों, कहा जाता है कि इस गांव के राजा कभी एक किसान हुआ करता था और उसी के वंशजों ने यहाँ करीब 108 भव्य मंदिरों का निर्माण करवाया था। मलूटी गांव में मौजूद ये सभी मंदिर बाज बसंत राजवंशों के काल में बनाए गए थे। शुरुआत में यहाँ कुल 108 मंदिर थे, लेकिन अब इनकी संख्या घटकर बहत्तर हो गई है। मित्रों, आपको बता दें कि इन मंदिरों का निर्माण सन 1720 से लेकर 1840 के बीच हुआ था। इन मंदिरों का निर्माण सुप्रसिद्ध चाला रीति से किया गया है। छोटे छोटे लाल सुर्ख ईंटों से निर्मित इन मंदिरों की ऊंचाई 15 फीट से लेकर 60 फीट तक है। इन मंदिरों को बनाने में बंगाल की वास्तुकला का प्रमुखता से इस्तेमाल किया गया है। इसके साथ ही इनके दीवारों पर रामायण महाभारत के दृश्यों का चित्रण भी बेहद खूबसूरती से किया गया है। मान्यताओं के अनुसार इस गांव का नाम सबसे पहले ननकर राजवंश के समय प्रकाश में आया था। उसके बाद गौर के सुल्तान अलाउद्दीन हसन शाह के कारण यह गांव फिर से प्रकाश में आया था। बताया जाता है कि अलाउद्दीन ने खुश होकर इस गांव को बाज बसंत रॉय को इनाम स्वरूप दे दिया था। राजा बाज बसंत शुरुआत में एक अनाथ किसान थे। बाज बसंत रॉय के नाम के आगे बाज शब्द लगने के पीछे भी एक कहानी है। दरअसल एक दफा सुल्तान अलाउद्दीन की बेगम का पालतू पक्षी बाज उड़ गया और बाज को उड़ता देख किसान बसंत ने उसे पकड़ लिया और रानी को वापस लौटा दिया। दोस्तों, बसंत के इस काम से खुश होकर सुल्तान ने उन्हें मलूटी गांव इनाम में दे दिया। तब से बसंत राजा बाज बसंत के नाम से पहचाने जाने लगे। गौरतलब है कि मलूटी गांव पशुओं की बलि के लिए भी जाना जाता है। इसके साथ ही यह गांव एक पर्यटन स्थल के रूप में विकसित भी हो रहा है, लेकिन असुविधाओं के अभाव के चलते पर्यटक यहां रात में रुकने से डरते हैं। दोस्तों, आज का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।